ये तो सूखा हुआ बिल्कुल, ये जुता हुआ नहीं है, चार साल का, चार साल की पेटी है।
हाँ। बिल्कुल। हाँ।
और आप खेत देख रहे हो और अभी आपको चला के दिखाते हैं।
हम्म।
इतने एक सिलेंडर ट्रैक्टर पे, इतने कम लोड पे आप ऐसी मिट्टी चला के दिखा दो किसी भी यंत्र से।
मैं तो कह रहा हूँ चल नहीं पाएगा, बंद हो जाएगा ट्रैक्टर आपका जो है।
लो अभी दिखाते हैं, करो जी स्टार्ट करो ट्रैक्टर।
ठीक है जी, ठीक है। किसान भाइयों देखो लाइव आपके सामने है, यंत्र की सच्चाई बता दी जाएगी आपको कि बगैर जुता हुआ खेत है। देखो ये कोई जुताई नहीं हुई है एक बार भी, और देख पाते हैं कितना ये काम कर पाता है। देखो वाह जी वाह किसान भाइयों, गजब गजब कमाल कर दिया भाई, वाह कमाल बिल्कुल। ये है सच्चाई किसान भाइयों। देखो वाह जी वाह, बगैर जुता हुआ खेत इतना शानदार मिट्टी चढ़ा रहा है।
राम राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। किसान भाइयों, आज मैं लेकर आया हूँ गन्ने के खेत में। आप किसान भाई देख रहे हैं कितना बढ़िया ये गन्ना है और किस तरह ये आपको ट्रैक्टर दिख रहा। भारतवर्ष में इससे छोटा ट्रैक्टर नहीं है, महिंद्रा 215 किसान भाइयों। और ये कैसा काम करने वाला, बात करते हैं गन्ने की। इस जो पीछे यंत्र लगा हुआ किसान भाइयों, आजकल जो किसान गन्ना पैदा करता उसमें काफ़ी मेहनत करता और मेहनत करके भी फिर भी गन्ने का जो औसतन है वो साठ सत्तर कुंटल बीघे का रह जाता। परंतु इस यंत्र के द्वारा गारंटी के साथ कह रहा हूँ मैं किसान भाइयों, इस्तेमाल भी करना, देखना कैसा काम करेगा। आज पूरी जानकारी वीडियो के अंदर मिलने वाला। इसका जो रिजल्ट रहने वाला गन्ने का औसतन लगभग एक बीघे का अस्सी कुंटल का है और रोग नहीं आ सकता। और जो कंपनी के सर हैं उनसे भी हम परिचय करते हैं, कहाँ की ये कंपनी है और किस तरह काम कर रही है किसान भाइयों के साथ। तो सबसे पहले हम परिचय करते हैं। नमस्कार जी।
नमस्कार साहब,
तो सबसे पहले आप थोड़ा सा अपना परिचय दें सर।
सब किसान भाइयों को नमस्कार।
जी।
मेरा नाम सुरजीत सिंह तोमर, चांदपुर, डिस्ट्रिक्ट बिजनौर, उत्तर प्रदेश।
जी। जी। अच्छा, अब बात करते हैं पीछे जैसे ही आपने यंत्र लगा रखा है इस ट्रैक्टर पे किसान भाइयों की ताई, ये ट्रैक्टर इसको खींच लेगा बंद हो जाएगा सर, ये बताएं पहले।
ये अभी आपको डेमो करके दिखाएंगे।
अच्छा, बिल्कुल इतने छोटे ट्रैक्टर पर आराम से चल चल चल, चल जाएगा।
हाँ बिल्कुल। हाँ देखो, हम किसान हैं और बचपन से हम खेती करते आए हैं।
जी। जी।
आ, किसानों की समस्याएं हम देखते रहते हैं, किसानों से मिलते रहते हैं।
जी।
बहुत किसान इस तरह के आते थे हमारे पास, कई साल पहले से हम यंत्र बना रहे हैं वैसे मिट्टी चढ़ाने वाले।
जी।
तो किसान आगे कहते कहते थे कि हमारे पास जो ट्रैक्टर है वो कम एचपी का है।
जी।
सबसे ज़्यादा जो ट्रैक्टर मैंने देखा अभी मार्केट में 215 युवराज है।
जी। जी।
तो किसान कहते थे कि हमारा ट्रैक्टर तो मिट्टी चढ़ा नहीं पाएगा, हमें ट्रैक्टर चेंज करना पड़ेगा, हमें फोर बाई फोर लेना है या कौन सा बताओ कौन सा लें जिस पर आपका यंत्र बढ़िया चले।
जी। हाँ। जी।
तो हम भी उस चीज़ को कई सालों से लगे हुए थे कि ऐसा यंत्र बने जो कम एचपी के ट्रैक्टर पे बढ़िया काम करे।
जी। जी। अच्छा, तो आपने कम एचपी के ट्रैक्टर पे ये गन्ने की ताई नंबर एक यंत्र तैयार करा, तितली यंत्र।
नंबर एक यंत्र बनाया है तितली। हाँ, जब गन्ना पूरा बड़ा हो जाता है, किसान पूरी मेहनत करता है, गर्मी सर्दी कोई नहीं देखता, पूरी मेहनत से लगा रहता है, पूरी लागत लगाता है जिसका जितना हो सकता है, दवाई भी लगाता है, उसमें खाद यूरिया सब कुछ लगाता है।
अच्छा। जी। हाँ। जी। जी। जी।
तो जब गन्ना बड़ा हो जाता है तो सबसे बड़ी समस्या आती है, गन्ना गिर जाता है, मतलब जितनी मेहनत करी वो सब बेकार हो जाती है किसान की।
जी। बिल्कुल।
और हम किसान हैं तो किसानों का दर्द अच्छे से समझते हैं।
जी। जी।
सर अच्छा यंत्र बनाया है, उसको नाम दिया है तितली।
अच्छा, जैसा आपने तितली नाम दिया है तो इसका नाम कहाँ से लाया आप तितली ढूंढ के, क्या खासियत देखी इसके अंदर आपने?
हाँ। जी। तितली तितली नाम इसलिए रखा है क्योंकि इसके जो हमने ये पर हैं, हम पर बोलते हैं इसको, इसके पर का डिज़ाइन ऐसा है जैसे तितली के पर का होता है।
जी। जी। हाँ। अच्छा, तितली तो काफ़ी उड़ान भरती है, तो ये भी अच्छा है किसान भाई के लिए, अच्छा काम करता है।
हाँ जी। ये नंबर एक का यंत्र है, कम पैसों का यंत्र है।
हाँ। अच्छा।
अगर कोई किसान हमारे पास से लेना आना चाहे तो उसे ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था भी नहीं करनी, अपनी गाड़ी में रख कर ले जा सकता है, जो आसपास का दो सौ दो सौ किलोमीटर का किसान है।
जी। जी।
गाड़ी में फोल्ड होकर रखी जाती है, मोटरसाइकिल पे चली जाती है, कम वजन की है, रेट में सस्ती है और मिट्टी ही चढ़ाती है कि बिल्कुल सारे यंत्र इसके सामने फेल है मिट्टी चढ़ाने वाले।
अच्छा, अब बात करते हैं जैसे किसान भाई इसको अपने गन्ने की खेती सबसे ज़्यादा यूपी के अंदर होती है, उसमें मैंने वीडियो के अंदर बोला कि इसका जो रेट रहने वाला है गन्ने के अंदर लगभग मीडियम 80 कुंटल बीघे का रहने वाला, ये बात सही है गलत?
जी। जी। जी।
बिल्कुल सही बताना।
ये तो सही होगी, जब गन्ना खड़ा रहेगा गिरेगा नहीं तो गन्ने का एवरेज तो 20 परसेंट वैसे ही बढ़ जाता है, बिल्कुल पक्का बढ़ जाता है,
जी। पक्का, जो कि गन्ना जो ढह जाता है उसका वो एवरेज कम हो जाता है।
बिल्कुल कम हो जाता है। उसमें जो जंगली जीव हैं वो जैसे नुकसान कर देते हैं, गन्ना चूस लेते हैं, गन्ना काट देते हैं, मतलब बहुत तरह का नुकसान, वजन भी घट जाता है गन्ने का।
जी। अच्छा, अब बात करते हैं जैसे इस पे किसान भाई मिट्टी चढ़ाएगा तो उसमें गन्ने में काफ़ी रोग हो जाते हैं, जैसे खरपतवार होते हैं उसमें नष्ट होने के टाइम जब मिट्टी चढ़ती है तो उसका भी खाद उस गन्ने को लगेगा।
जी। हाँ। हम्म। हाँ, जो खरपतवार होगा वो सब पलटी जैसे मिट्टी मारती है तकड़ी करके तो सारी खरपतवार ख़त्म हो जाती है।
जी। जी। अच्छा।
और जब हम पानी लगाते हैं खेत में, क्योंकि पानी तो लगातार लगता रहता है, तो जब पानी लगाते हैं और मिट्टी चढ़ गई तकड़ी, तो गन्ने की जड़ में ऊपर तक पानी नहीं भरता, मिट्टी चढ़ने नमी बनी रहती है और गन्ने की जड़ अच्छा विकास करती है, क्योंकि मिट्टी मुलायम मिलती है उसे।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी। गन्ने की नरमी बनी रहती है। जी। जी।
अगर जड़ विकास करेगी, किसी भी कोई भी पौधा हो, आपने देखा होगा जिसकी जड़ मुलायम मिट्टी में रहेगी ना, वो पौधा अच्छा चलता है, चाहे वो पेड़ हो, ग्रोथ अच्छा करता है और उसमें रोग भी नहीं आता।
बिल्कुल सही बात है। ग्रोथ अच्छा करता है। हाँ। अच्छा, अब बात करते हैं जैसे किसान भाई इस ट्रैक्टर पे इसको चलाएगा तो घंटे में इसका औसत कितना रहने वाला है तेल का?
जी। ये तो एक लीटर से भी कम तेल लेगा, लोड ही नहीं है, बड़े आराम से।
लगभग आठ आठ सौ ग्राम। तो आपके यहाँ जो जुताई चल रही है इस पे बीघे की, लगभग एक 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 बीघे की कितनी मिट्टी चढ़ाने की औसत कितनी सेल चल रही है आपके यहाँ पे?
वो तो जो कितनी चल रही होगी मेरे ख्याल से किराए वाला बता पाएंगे, लेकिन अच्छे पैसे आदमी इसमें बहुत अच्छे पैसे कमा रहे हैं।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, जो जो इस चीज़ को लेकर और किराया कर रहे हैं ना, क्योंकि मजदूर से जो करवाते हैं तो वो लगभग चार सौ रुपये बीघा लेते हैं और वो मिट्टी चढ़ाते नहीं है, वो थोड़ी बहुत मिट्टी चढ़ाते हैं।
जी। हाँ। तो मजदूरों का तो ये काम बिल्कुल ख़त्म ही कर रहा है सर।
हाँ बिल्कुल, ऐसा ना मजदूर मिलते भी नहीं है ना खेती में, और काम में मिल जाते हैं।
अच्छा जी जी जी। अब हमारे पास किसान भाई है, आपने तो अपना परिचय दे दिया सर, पर हम अभी संतुष्ट नहीं हैं जब तक किसान से परिचय न ले, तो इसके बारे में हम किसान से बातचीत कर सकते हैं?
जी। किसान से बातचीत भी करो और हम जो आपको इसका डेमो दिखाएंगे, ये तो खेत है जुता हुआ, आप देख रहे हैं।
जी जी बिल्कुल जी
हम आपको बिना जुते खेत में इसी ट्रैक्टर से जो चार साल से पेडी खेत खड़ा हुआ है, सूखा खेत है बिल्कुल, उसमें भी चढ़ा के दिखा देंगे मिट्टी आप।
जी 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 जी। भाई साहब बिना जूते में बंद हो जाएगा ये चलने का भी नहीं
अगर बंद ना हुआ फिर क्या करोगे?
है।
मैं कहता हूँ कोई भी यंत्र इसके बराबर में इतने कम लोड पर चल के आप मुझे दिखा दो, मिट्टी चढ़ा नहीं सकता जैसे ये चढ़ाता है।
किसान भाइयों सर बता रहे हैं यदि ट्रैक्टर बंद हो जाए तो किसान भाइयों को बिल्कुल फ्री दोगे।
बिल्कुल फ्री देंगे,
कितनी बड़ी बात किसान भाइयों कह दी सर ने। और इस इस बिना जूते खेत में आप चला के दिखाएंगे किस तरह काम करने वाला।
बिल्कुल बिना जूते खेत में।
सबसे पहले जो किसान भाई ट्रैक्टर पर बैठे हुए हैं उनसे परिचय करते हैं। अब बात करते हैं। नमस्कार भाई, कहाँ से हो आप?
बागड़पुर।
बागड़पुर। शुभ नाम क्या है आपका?
विकुल कुमार।
विपुल कुमार जी। मैं बात करता हूँ, जैसा आपने तितली यंत्र लिया है, कितने दिन पहले लिया?
ये हो गया अभी पंद्रह बीस दिन के लगभग हो हाँ जी।
पंद्रह बीस दिन। अच्छा, कैसा काम कर रहा है इस ट्रैक्टर पर? बिल्कुल सही बताना है।
बढ़िया है एकदम बढ़िया।
बढ़िया। ट्रैक्टर में जैसा आपने चलाया है, घंटे में क्या डीजल का रहा औसत?
आठ सौ आठ सौ ग्राम हाँ।
आठ सौ ग्राम। अच्छा, मुझे उम्मीद है तुम्हारे यहाँ जो मट्टी चढ़ाई की औसत तापमान कितना जा रहा है एक बीघे का लगभग?
चार सौ रुपये बीघा ले रहे हैं जी।
चार सौ रुपये बीघा।
जी।
तो मुझे उम्मीद है एक दिन में कितने बीघे पे मिट्टी चढ़ा सकते हो इससे?
इसमें तो दस पंद्रह बीघे में मट्टी चढ़ा देंगे।
दस पंद्रह बीघे पे।
हम्म।
तो आराम से एक किसान भाई डीजल काट के एक दिन में दस हज़ार रुपये कमा सकता है ट्रैक्टर के द्वारा, नहीं है बताओ, कमा लेगा बिल्कुल।
हाँ कमा लेगा। बड़े बड़े आराम से।
और दूसरी बात, बात करते हैं खर्चा कुछ नहीं है, ना कि बराबर खर्चा है।
बिल्कुल ना के बराबर खर्चा है।
अब जैसा आप काम कर रहे हो इस गन्ने के खेत में, तो जैसा आप किसान पहले मजदूरों को लाते तो उसमें कितना खर्चा होता और इससे कितना किसान भाइयों को फायदा होने वाला, ये बताओ थोड़ा सा।
इसमें तो मजदूर चार सौ रुपये अगर मजदूर को देंगे तो वो तो खर्च खर्च ही है।
बिल्कुल बिल्कुल
दस हज़ार रुपये का फ़ायदा हो रहा है इसमें उसमें नुकसान होता है इसमें फ़ायदा हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो कोई कमी आपको लगी इसमें जैसा आप चला रहे हैं तो हमसे बताएं।
दोनों चीज़ बढ़िया है एकदम ट्रैक्टर भी नंबर सौ में सौ और ये भी।
हाँ अच्छा, किसान भाई को बड़ा ट्रैक्टर लेने की तो कोई ज़रूरत नहीं है, फोर बाई फोर, इससे आराम से किसान भाई काम कर सकता है।
कोई कोई ज़रूरत नहीं है। इसके तो और गन्ना वन्ना सब गेरो गन्ना की भी गेरता है बीस कुंटल गन्ना निकालता है खेत में से।
अच्छा अच्छा, किसान भाइयों आप देख सकते हैं किसान की सच्चाई, ये तितली यंत्र कैसा काम करने वाला, कितना फ़ायदा एक दिन में होने वाला।
बहुत फ़ायदे हैं इसके तो।
और बात करते हैं गन्ने के जो तापमान है वो एक बीघे में कम से कम अस्सी कुंटल गन्ने के अंदर रोगों की क्षमता भी कम हो जाती है। और गन्ने की जो ग्रोथ है, इससे तितली यंत्र से जब मिट्टी चढ़ती है तो उसमें काफ़ी बढ़िया ग्रोथ होती है और लंबा भी काफ़ी हो जाता है गन्ना। अब बात करते हैं जैसे किसान भाई आपकी कंपनी में आना चाहते हैं सर, तो आपकी कंपनी कहाँ पर है, कैसे किसान भाई आएगा, थोड़ा वो परिचय दें।
हमारी तोमर agriculture के नाम से सर्च करेंगे तो चांदपुर में है और डिस्ट्रिक्ट बिजनौर, उत्तर प्रदेश।
जी। अच्छा। जी। अच्छा।
अगर किसान आना चाहते हैं, डेमो करना चाहते हैं तो हमारे पास आएँ।
जी।
हमारे पास खेत भी तैयार हैं, तितली है, ट्रैक्टर है, हम चला के भी दिखाएंगे उसे।
हम्म।
पहले डेमो करें।
ठीक, चलो भाई। जैसे आप बता रहे हैं सर, आपकी कंपनी चांदपुर के अंदर है, किसान भाई जो कंपनी में आना चाहता है कंपनी में भी आ सकता है।
जी।
अब बात करते हैं जैसे तितली यंत्र हम देख रहे हैं, इससे अलग आपकी कंपनी में क्या क्या बनता है, थोड़ा वो और बताएं किसान भाई।
मिनी ट्रैक्टर की हमारे पास बहुत रेंज बनती है।
अच्छा।
इसके हमारे पास कल्टीवेटर बनते हैं, पाँच हल वाले, छः हल वाले, और रोटावेटर बनाते हैं।
अच्छा। अच्छा। रूटर बेटर भी बनाते होगे?
और एक हम सबसे बढ़िया यंत्र हमारा चलता है जिसकी सबसे ज़्यादा मांग आती है, वीडर।
अच्छा अच्छा। जी। जी। अच्छा, बीडर।
वीडर का क्या काम है, जैसे कुछ किसान गन्ना कई तरीके से बोया जाता है।
जी। जी।
एक जैसे साधारण गन्ना होता है अट्ठाईस तीस इंच वाला, उसमें भी चलेगा दो लाइन में, और उसको इकट्ठा कर लोगे, मतलब दो हल हैं उसमें एक जगह मिला लोगे तो वो बन जाता है रोटावेटर।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। अच्छा।
इस तरह के यंत्र बनाते हैं।
अच्छा अच्छा।
बाकी
किसान भाई एक ही यंत्र से अपने दोनों काम कर सकता है जो किसान भाई को करने चाहते हैं।
दोनों काम कर लेगा। हाँ जी।
अच्छा, अब बात करते हैं जैसे किसान भाई बुकिंग कराना चाहता है तो कम से कम किसान भाई के लिए बुकिंग क्या रहने वाली है?
जी। बुकिंग में तो कुछ भी तीन चार हज़ार रुपये से भी बुकिंग कर लेते हैं, पाँच हज़ार रुपये से।
अच्छा।
और जहाँ किसान मंगाना चाहे वहाँ ट्रांसपोर्ट की सुविधा होती है, भिजवा देते हैं।
अच्छा, ऑनलाइन कहीं भी जो किसान लेना चाहे उसे आप दे सकते हो आराम।
हाँ बिल्कुल, कहीं भी।
अच्छा, अब बात करते हैं इसकी कीमत आप क्या रखने वाले हैं सर? कम से कम कीमत रखनी चाहिए जो किसान भाई देख रहे हैं।
इसकी कीमत डबल टाइन वाली, वैसे हमारे पास इसमें सस्ते मॉडल भी हैं, लेकिन सबसे अच्छा मॉडल जो है साढ़े तेरह हज़ार रुपये का, सबसे हैवी, जो मिट्टी चढ़ाएगा भी और उतारेगा भी।
जी। अच्छा, इसकी गारंटी वारंटी क्या रहने वाली है सर?
इसकी एक साल गारंटी देती है। इसमें गारंटी की कुछ है क्या, इसमें हमारा टेस्ट करा हुआ यंत्र है, टाइन हैवी हैं और इसके जो पर बने हुए हैं वो पाँच एम एम हैवी में बनाते हैं।
जी। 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 अच्छा।
हाँ, और इसमें कोई दिक्कत आती नहीं। मिट्टी चढ़, अगर चढ़ानी है तो चढ़ाएगी और उतारनी है, जिस समय गन्ना कटता है तो उतारने का भी काम करती है।
अच्छा, जैसे किसान भाई लागू करे नीचे तो ये टोपलिंग से होगा तो किसान भाई आराम।
वो सब सेटिंग होती है टोपलिंग से।
अच्छा।
हाँ, जितना बैठाना चाहते हैं आप उसका उतना मिट्टी चढ़ाने के लिए उतना बैठ जाता है, कोई दिक्कत नहीं।
अच्छा, तो और कोई सुझाव किसान भाइयों को आप देना चाहते हो तो वो भी बता सकते हैं सर, जैसे कुछ रह रहे हो।
बस सुझाव क्या, कम से कम खर्च में हम चाहते हैं कि किसान का पैसा भी कम खर्च हो, काम भी बढ़िया हो, उसके लिए हम नए नए एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं और उनके लिए बढ़िया यंत्र बनाते रहते हैं।
तो किसान भाइयों, आज आपने देख लिया ये तितली यंत्र किस तरह काम करने वाला है और किसान को क्या-क्या फ़ायदा इससे होने वाला है। जो किसान भाई वीडियो को देख रहे हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।